हेलो दोस्तों, आज का जो वीडियो होने वाला है कोरोना जो न्यू वेरिएंट जो कोरोना आया है उसी के बारे में बताएंगे और बिहार का ये न्यूज़ है। तो चलिए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। उसके पहले आप लोगों से निवेदन है दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें अच्छा लगे तो, और बेल आइकन को भी क्लिक कर दें और साथ ही साथ अपने प्यारे दोस्तों के साथ शेयर करें इस वीडियो को। ओके, तो चलिए चलते हैं न्यूज़ की तरफ। बिहार में नाइट कर्फ्यू या लॉकडाउन निर्णय कल होगा। ठीक है, ये जो कल कर्फ्यू होगा चाहे लॉकडाउन होगा, कल जो सरकार निर्णय लेगी बिहार सरकार के। राज्य में छः दिन में सात सौ पचास परसेंट बढ़ा संक्रमण। सीएम बोले अभी हालात वैसे नहीं है, मेरी यात्रा जारी रहेगी। ठीक है, आगे चलता है। बिहार तेजी से बढ़ते कोरोना वायरस से चिंता बढ़ा दी है। मरीजों को संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है। इसे देखते हुए अब राज्य बंदिशों की ओर बढ़ने लगा है। बिहार में नाइट कर्फ्यू लगेगा या लॉकडाउन या सिर्फ थोड़ी सी सख्ती बढ़ेगी, इसका फैसला कल की बैठक में होगा। ओके, कल बैठक होने वाली है, अब कल देखते हैं क्या होता है। बच्चों को वैक्सीन कार्यक्रम का शुभारंभ करते हुए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा, बिहार में अभी स्थिति वैसी नहीं आई है। नाइट कर्फ्यू या अगले पाँच सात दिनों के लिए जो भी निर्णय लेना होगा उसके लिए कल बैठक होगी। बैठक में सभी जगहों की समीक्षा होगी और फिर हम निर्णय लेंगे। इस दौरान सीएम ने यह अपनी समाज सुधार को लेकर कहा, यह नहीं टलेगा, कल मेरी यात्रा होगी। ओके, हाल का हकीकत यह है कि बीते छः दिनों में कोरोना के केस में 750 परसेंट की बढ़ोतरी हुई है। 28 दिसंबर को सैंतालीस कोरोना पॉजिटिव केस आए थे तो 2 जनवरी को तीन सौ बावन नए मामले सामने आए। आईजीआईएमएस में ओमिक्रॉन का होगा टेस्ट। ये जो हॉस्पिटल है वहाँ टेस्ट होगा इसका। नीतीश कुमार ने कहा, ओमिक्रॉन की जांच के लिए जीनोम सीक्वेंसिंग की व्यवस्था आज से आईजीआईएमएस में शुरू हो रही है। अब तुरंत इसका टेस्ट हो जाएगा और पता चल जाएगा कि स्थिति क्या है। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे लगातार इसके इसमें एक एक चीज को देख रहे हैं और एक्टिव है। बिहार में कोरोना की जांच को लेकर लगातार हम लोग गंभीर हैं, जांच में भी तेजी लाई जा रही है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट पे।
कोरोना का तीसरा दौर शुरू, जल्द से जल्द ले टीका। सीएम ने कहा, सूबे के बच्चे बच्चियों को जल्द से जल्द टीका लगा दिया जाएगा। बिहार में पहले साठ साल से अधिक और इसके बाद सारे लोगों का टीकाकरण किया गया। अब तक राज्य में 10 करोड़ से ज़्यादा टीकाकरण किया जा चुका है। अब हम लोग सभी लोगों को प्रेरित कर रहे हैं कि जो बचे हुए लोग हैं वो टीका ले ले ताकि उनकी सुरक्षा हो सके। उन्होंने कहा, कोरोना का तीसरा दौर शुरू हो चुका है। दुनिया भर में, देश भर में, अपने राज्यों में भी केस बढ़ने लगा है। जांच का इंतजाम कर दिया गया है। बिहार में बीते छः दिन में कोरोना का रफ्तार, छः दिन में कैसे इसमें आप लोगों का कोरोना बढ़ रहा है वो आप लोग इस ग्राफ में देख सकते हैं। अट्ठाईस दिसंबर को सैंतालीस आए थे, उनतीस दिसंबर को सतहत्तर, तीस दिसंबर को एक सौ बत्तीस, इकतीस दिसंबर को एक सौ अंठावन और एक जनवरी को दो सौ इक्यासी, दो जनवरी को तीन सौ बावन और आज का जो तीन है तो तीन का भी update आएगा तो कल बताएंगे। अभी वैसी स्थिति नहीं आई, सुरक्षा का रखा जा रहा है ध्यान। ओके। अपनी समाज सुधार अभियान पर सीएम ने कहा, मेरी यात्रा कल होगी, इन सब चीज़ों का समीक्षा करके जो निर्णय लेना होगा वो निर्णय लेंगे। अभी वैसे ही स्थिति नहीं आई है, हम लोग जो मीटिंग करते हैं उसमें सुरक्षा का ध्यान रखा जाता है। जीविका दीदी दीदी की सुरक्षा के साथ अंदर लाया जाता है और बैठक बैठाया जाता है। हाँ, एक बात और है कि जब मैं जाता हूँ तो भीड़ काफ़ी बढ़ जाती है, सब लोगों के साथ बातचीत करनी पड़ती है, सब लोगों को बात सुन सुननी पड़ती है, समीक्षा बैठक भी होती है। मैं सभी मैं सभी चीज़ की समीक्षा कर रहा हूँ, देखेंगे जो भी होगा उस विचार उस पर विचार किया जा रहा है। कल मैं यात्रा में जाऊंगा। डॉक्टरों का पॉजिटिव होने पर मुख्यमंत्री जी ने कहा, सारे चीज़ों को समीक्षा हो रही है, हम लगातार मॉनिटरिंग कर रहे हैं, जो निर्णय होगा वो बता दिया जाएगा। तो दोस्तों, बिहार का न्यूज है, जो new variant corona आया हुआ है और डेली डेली पर डेली कोरोना का लगातार बढ़ते जा रहा है। हाँ, इसमें आप लोग आप लोगों ने चार्ट देखा ही, मैंने दिखाया आप लोगों का ये। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, आ, अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और चलिए चलते हैं, फिर मिलते हैं अपने न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye, take care.